Welcome to my YouTube channel. आज की हमारी प्रेरक कहानी है ज्ञान की कीमत। बात उस समय की है जब अकबर भारत का सम्राट था। उसकी सभा में एक दार्शनिक थे, उनका नाम था अबू अली। कहते हैं कि लोभ लालच उन्हें ताउम्र छू भी नहीं सका। एक बार सहारा रेगिस्तान का एक शेख अमीर उनके पास आया और बोला, मैं आपके चरणों में बैठकर अध्ययन करना चाहता हूँ। अबू ने कहा, मैं तुम्हें पढ़ाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन सौ अशरफी हर माह लूँगा। अमीर व्यक्ति उन्हें त्याग और तप की मूर्ति समझता था, लेकिन अशरफी मांगने पर उसे अच्छा नहीं लगा। लेकिन उसने अशरफी देने की बात को स्वीकार कर लिया। वह ज्ञान प्राप्ति करने लगा। जब शिक्षा पूरी हो गई तो उसने घर जाने की आज्ञा मांगी। तब अबू अली ने अलमारी से सौ अशरफी निकाली और उसे वापस कर दी। अमीर हैरान हो गया। उसने कहा, जब आपको मेहनताना ही नहीं लेना था तो आपने यह शर्त क्यों रखी थी कि सौ अशरफी मैं आपको हर माह दूँ? अबू अली ने कहा, मैं यह परखना चाहता था कि तुम ज्ञान की कीमत देने की इच्छा रखते हो या नहीं। जो कीमत नहीं दे सकता है उसे किसी से कुछ पाने का हक नहीं है। अमीर शेख अबू की विरक्ति देख भाव विभोर हो गया। वाकई ज्ञान सहज मिलता है तो लोग उसकी कीमत नहीं समझते हैं। इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें जहाँ से भी ज्ञान मिले हमें बटोर लेना चाहिए। वह फ्री में मिलता है तो हमें उसकी कीमत नहीं रहती, और जहाँ हम पैसा खर्च करके लेते हैं उसकी हमें बहुत कीमत रहती है। तो यह सभी लोगों को ध्यान रखना चाहिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please like, share and subscribe my channel, ताकि आपको इसी तरीके के कंटेंट मिलते रहें। धन्यवाद।